हाय दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel knowledge with Sandeep Nagar में। आज का हमारा टॉपिक है oogenesis, गैमेटोजेनेसिस का सेकंड पार्ट है। तो आज हम बात करते हैं oogenesis के बारे में, एनसीईआरटी लाइन टू लाइन। इससे पहले टॉपिक में मैंने spermatogenesis NCERT line to line अच्छे से रीड करवाया है। तो यहाँ पे देखते हैं oogenesis. तो oogenesis क्या है? oogenesis एक ऐसी process है जिसके अंदर हम फीमेल गैमीट के मैच्योर होने की फॉर्मेशन कराते हैं। तो oogenesis एक process है जिसके अंदर फीमेल गैमीट मैच्योर होता है और फीमेल गैमीट बनता है। It mean ovum के बनने वाली process को हम oogenesis बोलते हैं। Which is markedly different from spermatogenesis, जो कि spermatogenesis से बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है oogenesis. तो आप सब जानते हो कि जब फीमेल की ओवरी के अंदर जब एम्ब्रायोनिक स्टेज पे ही जब एम्ब्रायोनिक डेवलपमेंट होता है फीमेल की ओवरी में, तो आपका oogenesis is initiate during the embryonic development stage when a couple of millions gamete mother cells. तो जब बच्ची माँ के पेट में होती है उसी टाइम पर एम्ब्रायोनिक डेवलपमेंट स्टेज के टाइम पर ही उसकी ओवरी के अंदर मिलियंस में, लाखों की संख्या में मेल सॉरी फीमेल गैमीट जो मदर सेल होती हैं वो प्रेजेंट होती हैं, गैमीट मदर सेल। जिन गैमीट मदर सेल को हम क्या नाम देंगे? Oogonia. Are formed within the each fetal ovary. तो जो बच्ची होती है माँ के पेट के अंदर उसी टाइम पर एम्ब्रायोनिक डेवलपमेंट के टाइम पर ही उसकी एक ओवरी के अंदर लाखों की संख्या में अनमैच्योर गैमीट होते हैं, जिन अनमैच्योर गैमीट को हम जो नाम देते हैं oogonia. No more oogonia are formed and added after birth. जन्म के बाद में कोई भी oogonia मतलब अनमैच्योर फीमेल गैमीट जो होंगे, कोई भी एक भी अनमैच्योर फीमेल गैमीट ऐड नहीं होंगे जन्म होने के बाद में। जन्म होने से पहले ही ओवरी के अंदर ये सारे बन जाते हैं। These cells start division and enter into prophase one. तो सबसे पहले उसी टाइम पर ही एम्ब्रायोनिक स्टेज के अंदर जैसी बच्ची का जन्म होता है तो उस टाइम पे क्या होता है, जो ये oogonia होते हैं ये डिवीजन होने के लिए जाते हैं और इनके अंदर मियोटिक डिवीजन होता है और मियोटिक डिवीजन होने के बाद में ये टेम्परेली अरेस्टेड हो जाते हैं। टेम्परेली अरेस्टेड क्यों हो जाते हैं? क्योंकि भाई देखो इनको मैच्योर होने के लिए कुछ हार्मोन्स की ज़रूरत होती है, एल एच और एफ एस एच, और एल एच और एफ एस एच फीमेल के अंदर प्यूबर्टी स्टेज पे ही रिलीज होंगे, उससे पहले रिलीज नहीं होंगे। इसलिए ये सेल्स जो होती हैं वो टेम्परेली अरेस्टेड हो जाती हैं और कुछ बहुत सारी सेल्स वहाँ से डीजनरेट हो जाती हैं। जो टेम्परेली अरेस्टेड होने वाली सेल हैं जिनके अंदर डिवीजन होता होता रुक जाता है, टेम्परेली अरेस्टेड का मतलब है डिवीजन होते होते रुक जाना, तो उन सेल को जो नाम देते हैं हम प्राइमरी ऊसाइट्स। तो वो सेल आपकी प्राइमरी ऊसाइट होती हैं। Each primary oocyte then get surrounded by a layer of granulosa cells. जो प्रत्येक आपकी जितनी भी सेल होंगी, जैसे कि मान लो हमारे पास में ये प्राइमरी ऊसाइट है तो इसके ऊपर एक लेयर बन जाती है, जिस लेयर को जो नाम देते हैं वो नाम देते हैं हम ग्रेनुलोसा सेल्स की। तो ग्रेनुलोसा सेल्स की एक लेयर बनती है जिस लेयर को बोलते हैं हम primary follicles.
प्राइमरी फॉलिकल के बाद में a large number of these follicle degenerate during the prophase phase from birth to puberty. तो जब प्राइमरी फॉलिकल बनते हैं तो उस टाइम पे ये बहुत सारी सेल्स को डीजनरेट कर देते हैं, प्राइमरी oocyte को डीजनरेट कर देते हैं। और लास्ट तक जब हम देखते हैं तो जो प्राइमरी फॉलिकल होते हैं प्यूबर्टी तक, प्यूबर्टी तक जो प्राइमरी फॉलिकल है केवल कितने बनते हैं, तो अब तक मिलियंस मतलब लाखों प्राइमरी oocyte बने, लाखों प्राइमरी oocyte के ऊपर फॉलिकल बने। फॉलिकल बनने के बाद में प्यूबर्टी स्टेज तक जाते जाते एक फीमेल की ओवरी के अंदर केवल साठ हज़ार से अस्सी हज़ार प्राइमरी फॉलिकल बचे। लाखों में से साठ हज़ार से अस्सी हज़ार फॉलिकल बचे, बाकी के सारे डीजनरेट हो गए। इसके बाद the primary follicle get surrounded by more layers granulosa cells. तो जो प्राइमरी फॉलिकल्स थे इनके ऊपर और फिर ग्रेनुलोसा सेल्स की लेयर बनती है। इसके साथ साथ कुछ थीका सेल्स की लेयर बनती है। जिस लेयर्स को, जिस फॉलिकल्स को जो टोटल नाम देते हैं हम बोलते हैं secondary follicle. Secondary follicle soon transform into a tertiary follicle, और सेकेंडरी फॉलिकल बाद में टर्सरी फॉलिकल के अंदर ट्रांसफर होता है, which is characterised by a fluid filled cavity called antrum. जिसके अंदर एक कैविटी होती है, जिस कैविटी के अंदर कुछ फ्लूइड भरा होता है, उस कैविटी को हम बोलते हैं antrum. The theca layer is organise into an inner theca intra and outer theca extra. जो थीका लेयर होती है ये दो लेयर बनाती है, अंदर वाली थीका को हम बोलते हैं इंट्रा, इंटरना, और बाहर वाली थीका को हम बोलते हैं externa. It is important to draw your attention that it is at stage that the primary oocyte within the tertiary follicle grow in size. तो जो ये थीका लेयर जो बनती है ये इंपॉर्टेंट होती है इस स्टेज के लिए। वो क्या काम करवाती है, प्राइमरी oocyte जो होते हैं वहाँ से टर्सरी फॉलिकल के अंदर आपका सेकेंडरी फॉलिकल के बाद में टर्सरी फॉलिकल बन गया, तो ये जो लेयर्स बनी आपकी, ये सेल्स जो क्या काम करवाती हैं, प्राइमरी oocyte के साइज को ग्रो करवाती हैं। जब प्राइमरी oocyte का साइज ग्रो हो जाता है तो कंप्लीट इस्ट फर्स्ट मियोटिक डिवीजन, जब उसके अंदर कंप्लीट एक मियोटिक डिवीजन हो जाएगा, इसके बाद में it is an unequal division resulting in the formation of large haploid secondary oocyte. तो इसके अंदर फिर आपको जब अनइक्वल डिवीजन होगा, फर्स्ट मियोटिक डिवीजन होगा, फर्स्ट मियोटिक डिवीजन के अंदर क्या होगा, पहले हमारे पास में जितनी भी सेल थी प्राइमरी oocyte जो था उसके अंदर आपके 46 क्रोमोजोम थे फीमेल के अंदर। अब इसके अंदर जब मियोटिक डिवीजन होगा तो मियोटिक डिवीजन में आपको दो सेल देखने को मिलेंगी, एक सेल बड़ी सेल बनेगी और एक बनेगी बहुत छोटी सेल। तो यहाँ से देखेंगे अनइक्वल डिवीजन का मतलब एक आपकी बड़ी सेल बनी, जिस बड़ी सेल को नाम दे रहे हैं हम सेकेंडरी oocyte, और वो कैसी सेल है, हैप्लॉइड सेल है, जिसके अंदर 23 नंबर ऑफ क्रोमोजोम है। और दूसरी जो सेल बनी उसको हम बोले ट्री फर्स्ट पोलर बॉडी। तो वो पहली फर्स्ट पोलर बॉडी है जो छोटी बॉडी है। diagram के थ्रू भी मैं आपको कंप्लीट एक्सप्लेन करूंगा, तो एक बार पहले NCERT line to line read कर लेते हैं, उसके बाद में diagram के थ्रू कंप्लीटली एक्सप्लेन करेंगे इसको।
इसके बाद है secondary oocyte retain bulk of the nutrient. जो सेकेंडरी ऊसाइट होता है वो बल्क पार्ट होता है, वो मोटा पार्ट होता है जिसके अंदर साइटोप्लाज्म में न्यूट्रिएंट्स होते हैं, कुछ पोषक पदार्थ होते हैं भोजन के लिए ऑफ द प्राइमरी ऊसाइट। तो प्राइमरी ऊसाइट के बाद में जो सेकेंडरी ऊसाइट बना है आपका, उसके अंदर ज़्यादा बल्क पार्ट है, सेकेंडरी ऊसाइट आपका देखने को मिल रहा है। इसके बाद है does the first polar body born out of the first meiotic division divide further और डिजनरेट। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो पहली पोलर बॉडी बनी थी उसके अंदर फर्स्ट मियोटिक डिवीजन के बाद में जो पहली पोलर बॉडी बनी उसका क्या हुआ आगे जाके, वो आगे जाके डिवाइड होगी या वो डिजनरेट हो जाएगी। वैसे इसका जो आंसर बताते हैं वो डिजनरेट होना बताते हैं, बट इसका जो आंसर है अभी तक श्योरली कोई पता नहीं कर पाया है। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ क्लियरली एनसीईआरटी के अंदर, at the present we are not very certain about this. तो आज प्रेजेंट के अंदर इसके बारे में कुछ किसी ने कुछ भी अभी बताया नहीं है। The tertiary follicle further change into the mature follicle और ग्राफियन फॉलिकल। अब जो ये टर्सरी फॉलिकल है ये मैच्योर होकर के ग्राफियन फॉलिकल में बदल जाएंगे, और जो सेकेंडरी ऊसाइट होगा आपका वो एक लेयर बना लेगा अपने ऊपर, जिस लेयर को बोलते हैं जोना पेलुसीडा। तो अपने आसपास एक लेयर बनाएगा जिस लेयर को जोना पेलुसीडा बोलेंगे। The Graafian follicle now rupture to release the secondary oocyte. अब जो ग्राफियन फॉलिकल बना था उसके अंदर अभी तक सेकेंडरी ऊसाइट था, जैसे ही ग्राफियन फॉलिकल रप्चर होगा, टूटेगा, तो वहां से आपका <clears throat> सेकेंडरी ऊसाइट बनेगा, और उसी सेकेंडरी ऊसाइट को हम ओवम नाम दे रहे हैं अभी तक। आगे भी ओवम के अंदर सेकेंडरी ऊसाइट के अंदर डिवीजन होगा, प्रॉपर ओवम वही होगा, पर यहाँ पे हम इसको ओवम का नाम दे रहे हैं। तो यहाँ पे कौन सी process हो रही है, रप्चर होने वाली process को हम जो नाम देते हैं ओव्यूलेशन देते हैं, जिसके अंदर ओवरी के द्वारा रप्चर होता है आपका, ओवरी रप, ओवरी के द्वारा ovum sorry Graafian follicle rupture होता है, जिसमें से सेकेंडरी ऊसाइट निकलता है। उस process को हम क्या बोलते हैं, ओवुलेशन। जिसके अंदर ओवुलेशन क्या है, ovulation is the process in which release the ovum, जिसके अंदर ओवम आपके रिलीज होते हैं उस process को हम ओवुलेशन बोलते हैं। तो अब आपने यहाँ पे पढ़ा है, आपने यहाँ पे आइडेंटिफाई किया, बहुत सारे डिफरेंस देखे spermatogenesis के अंदर, oogenesis के अंदर। इससे पहले पार्ट वाले पार्ट के अंदर मैंने spermatogenesis को एक्सप्लेन किया, तो आप देख सकते हो उनके अंदर क्या-क्या डिफरेंस हमें देखने को मिलते हैं। तो अब आइए अब बात करते हैं diagram के थ्रू। तो आपका यहाँ पे जो diagram दे रखा आपका ये वाला, ये वाला diagram फीमेल वाला है आपका, जिसके अंदर oogenesis है। ये वाला diagram आपका oogenesis वाला है और ये वाला diagram आपका spermatogenesis वाला है। तो सबसे पहले बताया मैंने कि ऊगोनिया जो होते हैं वो फीमेल की फेटल ओवरी से ही वो हमें देखने को मिलते हैं, जिनके अंदर ये आपको ऊगोनिया देखने को मिल रहा है। और ऊगोनिया के अंदर जब तक वो एम्ब्रायोनिक स्टेज पे है उसी टाइम पे उसके अंदर क्या हो रहे हैं, डिवीजन होना स्टार्ट हो चुका है और उसी टाइम पे डिवीजन हो गया। ये बर्थ से पहले वाली बात है। जब डिवीजन हो गया तो डिवीजन कौन सा होगा, first mitotic division, mitotic division होगा। और माइटोटिक डिवीजन के अंदर सारी सेल्स में जो डिवीजन होता है वो इक्वेशनल डिवीजन होता है, उसमें 46 क्रोमोसोम नंबर ही आने वाली सेल में हमें देखने को मिलेंगे। इसके बाद में जो सेल अरेस्टेड हो गई उन सेल को हम प्राइमरी ऊसाइट बोल रहे हैं, और प्राइमरी ऊसाइट आगे क्या काम करेंगे, आगे सॉरी डिवीजन होने के लिए प्रिपेयर करेंगे अपने आप को। बट बहुत सारे जब प्राइमरी फॉलिकल बन जाएंगे तो कुछ सारी सेल्स क्या हो जाती हैं, डीजनरेट हो जाती हैं, टूट जाती हैं, जिससे कि लास्ट तक ओवरी के अंदर साठ हज़ार से अस्सी हज़ार केवल प्राइमरी फॉलिकल बचते हैं। अब ये प्राइमरी ऊसाइट है आपका, इस प्राइमरी ऊसाइट के अंदर फर्स्ट मियोटिक डिवीजन हुआ आफ्टर बर्थ, प्यूबर्टी स्टेज पे। तो प्यूबर्टी स्टेज पे काम तो स्टार्ट हुआ था जन्म के टाइम पे ही, बट ये कंप्लीटली, कंप्लीटली जो पूरा काम जो हुआ है वो काम हुआ आपका प्यूबर्टी स्टेज पे आगे जाके, जब उनको हॉर्मोन्स जो, जो फेवरेबल हॉर्मोन्स थे वो सारे हार्मोन जब उनको मिल गए हैं तब वो काम करना शुरू करेंगे। एल एच है, एफ एस एच है, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन, वो सारे हार्मोन जब मिल जाएंगे तब उनके अंदर डिवीजन स्टार्ट होगा। तो आपका सबसे पहले उसके अंदर से दो पार्ट में निकलते हैं, तो एक बनता आपका फर्स्ट पोलर बॉडी और एक बनता आपका secondary oocyte. Secondary oocyte bulk part होता है, इसके अंदर न्यूट्रिएंट्स होते हैं और इसके पास में 23 नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। इसके बाद में जब फर्टिलाइजेशन process होती है तो आपने देखा यहाँ पे ओवुलेशन के अंदर सेकेंडरी ऊसाइट निकल के आया। अगर स्पर्म की फर्टिलाइजेशन होती है तो उस टाइम पे ही जस्ट उसी टाइम के अंदर डिवीजन होता है और उसी टाइम पे सेकेंडरी ऊसाइट जो होता है वो सेकंड मियोटिक डिवीजन करता है। आपका सेकंड स्टेज आती है मियोटिक डिवीजन की, जिसके अंदर सेकंड पोलर बॉडी बनती है, एक बहुत छोटी बॉडी बनती है सेकंड नंबर वाली, और एक बड़ी बॉडी बनती है जिसको हम बोलते हैं ओवम। तो diagram के थ्रू आपका ये है, यहाँ पे आपको क्रोमोसोम नंबर दिए हुए हैं, यहाँ पे आपकी पूरी स्टेज लिखी हुई है किस तरीके से इसके अंदर डिफ्रेंशिएशन देखने को मिल रहा है। अब हम बात करते हैं ओवरी के अंदर कैसे कैसे एक्टिविटी हो रही है, ओवरी वाले diagram को एक्सप्लेन करते हैं। तो आपको देखिए ये ब्लड वेसल्स है ओवरी के अंदर आती हुई, वेन्स और आर्टरीज हैं। तो ओवरी के अंदर बहुत सारे इस तरीके के प्राइमरी फॉलिकल, ये जो आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है ये प्राइमरी फॉलिकल है। तो ऐसे एक ओवरी के अंदर प्राइमरी फॉलिकल बन जाते हैं पचास, सॉरी साठ से अस्सी हज़ार। जैसे ही प्राइमरी फॉलिकल बनता तो इसके बाद में सेकेंडरी फॉलिकल बना यहाँ पे, फिर टर्सरी फॉलिकल बना यहाँ पे, यहाँ पे आपका टर्सरी फॉलिकल बन गया। और टर्सरी फॉलिकल के अंदर बताया था मैंने एक फ्लूइड फिल्ड कैविटी होती है जिस कैविटी को हम एंट्रम बोलते हैं। तो इसके अंदर एंट्रम कैविटी है आपकी। इसके बाद आपका ग्राफियन फॉलिकल बना और ग्राफियन फॉलिकल रप्चर होने के बाद में वहाँ से ओवम बाहर निकल गया, मतलब सेकेंडरी ऊसाइट बाहर निकल गया। और जितना भी ग्राफियन फॉलिकल था उसका कॉर्पस ल्यूटियम बन गया, ठीक है। और आपका जो ओवम है वो फैलोपियन ट्यूब की तरफ चला जाएगा। और ये इसकी साथ साथ में जो ओवरी होगी वो मेंस्ट्रुअल साइकिल को भी मेंटेन करने का काम करेगी। वो जब मेंस्ट्रुअल साइकिल हम कंप्लीटली पढ़ेंगे इससे अगले वाले टॉपिक के अंदर, वो वहाँ पे हम ओवरी की एक्ट को और हार्मोनल एक्ट को वो सारा सब कुछ एक्सप्लेन करेंगे। I hope आपको oogenesis कंप्लीट समझ में आ गया होगा।
इसी तरीके से NCERT line to line read करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में ही नीट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने के लिए हमारे चैनल पर जाएं और वहां पे बहुत सारी वीडियो आप देख सकते हो जिसमें मैंने topic wise NEET previous year questions कराए हुए हैं।